हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देखना शुरू कर चुके हैं Study With Abhishek. Guys, part 14 करने वाले हैं हम इस वीडियो में फिजिक्स का। इससे पहले हम पार्ट 13 तक कंप्लीट कर चुके हैं। इनकेस आपने किसी पार्ट को मिस किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इसके प्लेलिस्ट का, आप वहां से जाकर के चेक कर सकते हैं। शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। गाइस, जैसा कि मैंने आपको सजेस्ट किया था कि आप Pariksha App से बेस्ट टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं, तो आप लोग ले लो। अभी आपके पास चांस है, 50% का डिस्काउंट मिल रहा है फर्स्ट 100 कैंडिडेट्स के लिए, जिसमें कि काफ़ी कैंडिडेट्स ने ले लिया है। आपके पास भी चांस है तो आप ज़रूर लो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से जाकर के आपको लेना है और ये कोड डालना है A B study forty, eh, fifty. A B study fifty डालोगे तो आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। गाइज, मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, that means कि मैंने उसको अच्छे से चेक किया होगा, अच्छे से मैंने देखा है, क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे लेवल के हैं और बिल्कुल एग्जाम जैसा फील होगा आपको, तभी मैं आपको ये रिकमेंड कर रहा हूँ। तो आप ज़रूर लो अगर आपने अभी तक नहीं लिया है तो। कैसे लेना है उसके लिए भी एक वीडियो मैंने बनाई है जिसमें कि पूरा प्रोसेस आपको समझाया है। अगर वो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा, आप उसे भी जाकर के देख लेना। चलिए शुरू करते हैं और आज के सवालों को हम देखते हैं। तो गाइस, अब तक हमने 13 पार्ट तक 240 नंबर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया था, 240 तक हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम 241 नंबर से शुरू करने वाले हैं। शुरू करने से पहले एक दो चीज़ें जो कि अहम है आपके लिए, आप तैयारी कर रहे हो तो हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, खुद से कोशिश करना कि वो सवाल सॉल्व हो जाए, then आप आंसर देखना कि मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। और ये हर एक क्वेश्चन के लिए करना। बाकी आपका जो भी स्कोर हो वो वीडियो के एंड में कमेंट सेक्शन में जा करके लिख देना। चलिए, पहला सवाल 241 नंबर सवाल है, सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण है। What is the reason for a needle to float above water? पृष्ठ तनाव, आसंजन, ससंजन और केशिकत्व। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पृष्ठ तनाव। सरफेस टेंशन की वजह से जो सुई है वो पानी के ऊपर तैरती है, उसका पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? पृष्ठ तनाव है, ठीक है। Surface tension is the reason for a needle to float above water, ठीक है। अगला सवाल, पानी से निकलने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है। The reason for shaving brush hair sticking to each other when it comes out of water is घर्षण, पृष्ठ तनाव, प्रत्यस्थता एंड श्यानता। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव ही वो वजह है जिसके कारण पानी से निकालने पर सेविंग ब्रश जो होते हैं, जिससे हम सेव करते हैं, सेविंग ब्रश के जो बाल हैं वो आपस में चिपक जाते हैं, ठीक है, चिपक जाते हैं। तो वो क्यों होता है? वो पृष्ठ तनाव के कारण होता है, ठीक है। अगले सवाल की वो और हम बढ़ेंगे। अगला सवाल है, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण है। The reason for the shape of a drop of fluid to be circular. श्यानता, अल्पभार, पृष्ठ तनाव और वायुमंडलीय ताप। सोचो गाइस आप, गाइस आपने देखा होगा कोई भी द्रव हो, उसका जो बूंद होता है, उसका जो ड्रॉप होता है, वो हमेशा सर्कुलर होता है, वो हमेशा गोलाकार ही होता है। वो लंबा क्यों नहीं होता? ऐसा हो सकता है ना, लंबा भी हो सकता है। क्यों लंबा नहीं होता? क्यों कोई भी ड्रॉप हो, कोई भी द्रव का ड्रॉप हो तो वो गोल ही होता है? इसका कारण है गाइस ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के कारण ही द्रव की जो बूंद है और उसकी जो आकृति है वो गोलाकार होती है। The reason for the shape of a drop of fluid to be circular is surface tension. एक बार फिर से आपको बता देता हूं कि ये जो तीनों क्वेश्चन करवाए मैंने, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये तीनों कारण पृष्ठ तनाव ही है। तीनों का होना पृष्ठ तनाव के ऊपर निर्भर करता है, तो बूंद भी इसी वजह से गोलाकार होती है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यदि लोलक की लंबाई चार गुणी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय क्या होगा? If the length of the pendulum is reduced to four times then the pendulum swing time is, घटता है, चार गुना हो जाता है, एक चौथाई हो जाता है और दुगना होता है। करेक्ट आंसर इसके लिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दुगना होता है। यदि लोलक की लंबाई चार गुणी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय जो है वो दुगना होता है। If the length of the pendulum is reduced to 4 times, then the pendulum swing time is double. Next question, washing machine का कार्य सिद्धांत है। What is the working principle of a washing machine? उपकेंद्रण, विसरण, अपकेंद्रण और अपोहन। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अपकेंद्रण। अपकेंद्रण जो है यही वॉशिंग मशीन के कार्य का सिद्धांत है। Centrifugation is the working principle of a washing machine. याद रखिएगा, अपकेंद्रण कारण है वॉशिंग मशीन के कार्य का सिद्धांत है। अगला सवाल, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है। The direct weight of a person in an elevator is less than the actual load when the lift is going. त्वरण के साथ ऊपर, समान गति से नीचे, समान गति के साथ ऊपर और त्वरण के साथ नीचे। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि त्वरण के साथ नीचे। गाइस, जब त्वरण के साथ लिफ्ट नीचे जाती है उस टाइम पे व्यक्ति का जो प्रत्यक्ष भार होता है वो वास्तविक भार यानी कि जो रियल वेट है, रियल वेट से कम होता है। किस टाइम पे? जब लिफ्ट नीचे की ओर त्वरण के साथ जा रही हो। ठीक है, the direct weight of a person in an elevator is less than the actual load when the lift is going down with acceleration. ये चीज याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला सवाल, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? An iron needle sink in water but the ship floats based on which principle? Pascal का सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत, गुरुत्वाकर्षण का नियम और इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आर्किमिडीज का सिद्धांत जो है इसके कारण ही पानी में लोहे की सुई जो है वो डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है। दुनिया में जो भी चीज है गाइज वो सब फिजिक्स है, एवरीथिंग इज फिजिक्स। ठीक है, तो ये वजह भी इसी वजह से है। An iron needle sinks in water but the ship floats based on Archimedes theory. अगला सवाल 248 नंबर, पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? When a piece of ice is floating on a glass of water, what will be the effect on the level of density water when the ice melts? बढ़ेगा, कम होगा, पहले बढ़ेगा फिर कम होगा, उतना ही रहेगा और इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उतना ही रहेगा। पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब भी पानी का जो स्तर है वो उतना ही रहेगा। ठीक है गाइस, अगला सवाल, था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा। In the state of weightlessness will a candle flame occur. अधिक लंबा वही रहेगा, गोलाकार और अधिक छोटा। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वही रहेगा। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती का ज्वाला का आकार जो है वही रहेगा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? Which of the following is not a unit of newton metre? बल, ऊर्जा, कार्य और गतिज ऊर्जा। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बल। बल जो है इसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है। ठीक है, force has not a unit of newton metre. अगला सवाल, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की molecules of an object when heated बढ़ जाएगी, का भार घट जाएगा, का भार बढ़ जाएगा और की ऊर्जा कम हो जाएगी। करेक्ट आंसर इसके लिए क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि वस्तु को अगर हम गर्म करेंगे तो उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। ठीक है, अगला सवाल, इनमें से कौन उष्मा का मात्रक नहीं है? Which of the following is not a unit of heat? Calorie, degree Celsius, joule और kilo calorie. Correct answer option number B, यानी कि डिग्री सेल्सियस। ये जो है ये उष्मा का मात्रक नहीं है। ठीक है, degree Celsius is not a unit of heat. अगला सवाल, इनमें से सॉरी इनमें जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप, in these when the water falls from a height its temperature घट जाता है, बढ़ जाता है, न घटता है न बढ़ता है, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number B, यानी कि बढ़ जाता है। इनमें जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप जो है वो बढ़ जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट है, चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? Where will it take more time to cook rice? समुद्र तट पर, शिमला में, माउंट एवरेस्ट पर और समुद्र की गहराई में। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि माउंट एवरेस्ट पर। माउंट एवरेस्ट पर चावल को पकाने में वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है। हिमांक, त्रिक बिंदु, क्रांतिक ताप और क्वथनांक। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि त्रिक बिंदु। त्रिक बिंदु कहा जाता है वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है। अगला सवाल, किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान बढ़ेगा, अपरिवर्तित रहेगा, तेजी से घटे बढ़ेगा और घटेगा। करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि घटेगा। किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान घटेगा, डिक्रीज होगा। अगला सवाल, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है। Which of the following engines is applied? पनडुब्बी नोदन में, अतिचालकता विषयक अनुसंधानों में, रॉकेट प्रौद्योगिकी में और तुषार मुक्त प्रशीतित्रों में।
करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रॉकेट प्रौद्योगिकी में निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है। ठीक है, इनका यानी कि रॉकेट टेक्नोलॉजी में प्रयोग होता है। अगला सवाल, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। What is the cause of diffusion of light in the atmosphere? Carbon dioxide, जलवाष्प, हीलियम और धूलकण। करेक्ट आंसर इसके लिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि धूलकण। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण धूलकण है। Dusting is the cause of diffusion of light in the atmosphere. अगला सवाल, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। The colour of the sky appears to be blue because of विवर्तन के कारण, प्रकीर्ण के कारण, परावर्तन के कारण और अपवर्तन के कारण। Correct answer option number B, यानी कि प्रकीर्ण के कारण आकाश का रंग जो है वो नीला प्रतीत होता है। The colour of the sky appears to be blue because of scattering. अगला सवाल, इंद्रधनुष कितने रंग दिखाता है? How many colours does the rainbow show? Correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सेवन। इंद्रधनुष जो है, रेनबो जो है वो सेवन कलर दिखाता है, सात कलर दिखाता है। ठीक है, ये थे हमारे आज के ट्वेंटी क्वेश्चंस। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इंस्टा आईडी, टेलीग्राम आईडी आपकी स्क्रीन पर है, दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप चाहो तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं एक और वीडियो के साथ। Thank you so much.